पर दोस्तों टैक्स पो वेल्ट के एक ब्राइड न्यू विडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है पिछली बार हमने जब ट्रेडमार्क्स की विडियो गनाई थी तो आप लोगों ने हमसे बहुत सारे सवाल कॉमेंट्स में इमेल पर हमसे सवाल पूछे हमने आपके सवालों का जितना जवाब दिया है उसके बावजूद हमें रियलाइज हुआ कि ग्राउंड ओफ रिजेक्शन एक बहुत इंपॉर्टन टॉपिक है उस पे भी आपको एक विडियो कंटेंट दे कर आपकी सारी क्वेरीज दूर की जाएं कि ग्राउंड ओफ रिजेक्शन इतने क्लियर कर दिये जाएं आपको कि ये रिजेक्शन के ग्राउंड क्रियेट ही नहों आपकी अगली आने वाली विडियो में आने वाले trademark applications में देखिए सबसे पहले तो trademark की application का procedure समझे कि trademark की सबसे पहले एक application file होती है उसके बाद वो scrutinize होती है अब application जो filing है ना सबसे पहला ground of rejection है application process में कमी होना, तुरटी होना उसके लिए आप मारी पिछली video refer कीजिए कि application का सही process क्या है आप सही process से अगर application file करते हैं तो भी आते हैं grounds of rejection जिसमें है सबसे पहला और सबसे common और सबसे मैं कहूंगा सबसे understood कारण of rejection है कि similar to a registered trademark आप trademark कराते ही क्यों है ताकि वैसे नाम से उस mark से कोई और अपने product and services ना बेचे तो जब आप और किसी और के registered trademark से similar trademark कराने जा रहे है तो बशर्ते और यह जायज है कि trademark department उस application को reject करे उस ground पे objection create किया जाए उसके बाद rejections किये जाते हैं अगर आपका जो word है वो या फिर जो design है वो descriptive है जैसे मान लीजिए आप गए trademark कराने एक टमाटो की किसी चीज का और आपने उसका नाम रख दिया टमाटो टमाटो डिस्क्रिप्टिव है कि यह description है टमाटो केचप आप टमाटो केचप लिखके टमाटो केचप ही trademark कराने चले गए सरी एक descriptive word है यह describe कर रहा है उस item को यह आपका कोई unique name नहीं है जो आपने डिवाइस किया है जिसको आप कह रहा है कि इस नाम से हम बेचेंगे विए किस टमाटो केचप एक description है उस product की आप कुछ बताईए कि उसमें क्या है sweets बेच रहा है तो sweet लिखके नहीं बेच सकते हैं it should not be a descriptive word it has to be a unique trademark that has been devised उसके बाद general words पर आप trademark लेने अगर पहुंच जाते हैं जैसे कि आप pen, pencil, marker, you know, eatables आप कोई general words है जिसकी generally use किये जाते हैं already general words पर सब का हाख होता है तो उन words पर कहीं ना कहीं हम यह कहेंगे कि कोई व्यक्ति विशेश जाके अगर trademark ले तो ये business के, वेबार के और पूरे economy के और पूरे department के working structure के हित में है कि उन words पर तो trademark ना ही दिया जाए जोकि general words है सब को इने use करने का मेरे ख्याल से भी और government के ख्याल से भी अधिकार है और ये अधिकार उने दिया जाता है कोई offensive terms, किसी व्यक्ति विशेश किसी जात ये किसी community की भावनाओं को ठेस पहुँचाने वाले शब्दों पे भी उन designs पे भी आपको trademark नहीं दिया जाता है अब कोई confusing term हो जैसे की माननीजिये consumer को आप कोई ऐसे नाम से बेच रहे हैं जिससे consumer confuse हो सकता है उसके origin के बारे में उसके design के बारे में आप माननीजिये की कोई चीज बनाते तो हैं कहीं और से और ना उसका कोई लेना ना कोई देना और आप उसके उपर link देते हैं for example बीका नेरी बीका नेरी तो उसको कोई लेना देना ही नहीं है product करना प्रोडेट करना प्रोडेट के इनिशल स्टेजिस करना फॉर्म लेगा और आपने उसके पहले इदिया बीका नेरी बीका नेरी एक बहुत ज़्यादा पॉपलर चीज है जब हम खाने पीने की बात करते हैं तो वो भी जो कन्फ्यूज कर सकते हैं न टर्म्स और डिजाइन उस पे बहुत ही इची बात कहूंगा यह कंजूमर्स के राइट में कंजूमर्स के फेवर में गवर्मेंट का बहुत अच्छा डिसेजिजिन है गवर्मेंट की बहुत अच्छी एक थौट है कि इन पे आपको ट्रेडमार्क नहीं देते हैं अफिशिल डिजाइन और लोगोज अब भारत का जंडार अगर आप ट्रेडमार्क कराने पहुँच जाओगे तो आपको ट्रेडमार्क नहीं मिलेगा अशोक स्तंप पर ट्रेडमार्क नहीं मिलेगा यह ओफिशिल टर्म्स हैं यह ओफिशिल डिजाइन यह वर्ड्स हैं जिन पर ट्रेडमार्क नहीं दिये जाते हैं और एक्जामिनर को अगर फील होता है कि कुछ corrections की भी जा सकती है फिर भी उसके पास एक right है कि वो undisputed आपको ट्रेडमार्क को reject कर सकता है उसके बाद objections जो है ना वो दो section में लगाई जाती है आपने सबसे पहली objection लगेगी section 9 में यहाँ पर वो सारी objections जो मैं आपको उपर बताई descriptive, generic, यानि goods के origin या services या फिर उसकी quality, quality के बारे में या nature के बारे में जहाँ deceptive words यूज हुए है वो सब section 9 में cover होते हैं और section 11 जो है वो वो section है जहाँ पर आपको जब notice section 11 काया है ना तो समझ जाएगी कि आपके word या design से किसी और trademark में similarity निकल रही है अब ये जो है ना यहाँ पर आप बस दो option होते हैं section 11 में options आपको लिखे हुए आपकी screen पर दिख भी रहे होंगे सबसे पहले तो no objection एफिडेविट दीजिए उस owner से सबसे पहला option लिए है कि आप जाएए उस owner के पास उससे कहिए कि जो थोड़ी सी conflict है इस पर हमें कोई objection नहीं है ये भी आप किसी professional की मदद से ही करें advice ही है चाहें तो आप खुद owner से बात कर सकते हैं उस trademark के but professional से मदद दीजिए आपको उसके conditions मिल जाएंगे जिन conditions पर आपको no objections देना चाहेगा या फिर contest कीजिए कि ये जो mark है ये different है इसमें आपको proof करना पड़ेगा पहली बाद तो इसकी distinctiveness आपका mark क्यों different है उस mark से और ये दो separate marks में कैसे distinguish करेंगे आने वाले टाइम में आप दोनों और पुरी market ये आपको proof करना होता है section 11 की rejection बहुत common rejection है आम तोर पे आती है और दो option जो है वैंने आज आज आपको बता दी है इसके पाद हो जाता है refusal अगर आप कहीं भी proof नहीं कर पाते हैं तो हो जाता है आपका trademark refuse अब आप पस option होता है कि intellectual property appellate board के पास आप एक appeal फाइल कर दे अपने trademark के लिए फाइट करने के लिए board के पास जब भी आप trademark की application फाइल करते हैं तो वो फाइल होती है TM2 और TM3 में TM1 से आपने जब application फाइल करी होगी trademark की अगर वो single class में trademark register करा था तो रहेगा appeal का form रहेगा TM2 अगर वो multiple classes का trademark था तो form रहेगा TM3 फीस रहेगी 5000 रुपे TM2 की single class में और 10,000 रुपे TM3 की जो multiple class का trademark आपने apply किया था ये रहा procedure आपके refusals and rejections का फिर भी कहूँगा study कीजिए try कीजिए अपने trademarks को protect करने की उनको register कराने की और जहां जरूरत पढ़े बिदा हिचक के बिदा संकोच के पहुँच जाए अपने professional के पास और professionals आपको बहुत ही बहुत ही reasonable fees में आपको ये सारी services ये सारी knowledge professionals आपको apply करके आपका trademark सुरक्षित करने में आपकी सहायता करेंगे बने रहिए tax for build की साथ अगली वीडियो में मैं अकुलरोरा आपको इंतजार करूँगा धन्यवाद